Dear student, welcome to my channel science and maths academy. आज class 9 के chapter 13 का एक्सरसाइज 13.2 स्टार्ट होने वाला है। तो वो एक्सरसाइज स्टार्ट करने से पहले हमें कुछ बेसिक पॉइंट्स हैं cylinder के बारे में, वो रीड करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि 13.2 में cylinder से ही रिलेटेड क्वेश्चन है। तो cylinder से रिलेटेड क्वेश्चन है तो सबसे पहले हमें cylinder का दो जो चीज़ होता है, एक होता है कर्व्ड Surface Area और एक होता है टोटल Surface Area. दोनों के फॉर्मूला तो हम जानेंगे ही, बट सबसे पहले हमें ये जानना पड़ेगा कि कर्व्ड क्या होता है, टोटल क्या होता है। ये मैं इसलिए इस पे ध्यान दे रही हूँ क्योंकि अगर आप अभी तक क्लियर नहीं किए कि कर्व्ड और टोटल क्या होता है, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं और ये सब क्वेश्चन, क्वेश्चन में कहाँ कर्व्ड Surface Area का यूज करना है, कहाँ टोटल का, इसको जानने के लिए कि कौन सा क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा, इसके लिए ये वीडियो बनाना इम्पोर्टेंट मैंने समझा, इसलिए मैं cylinder का ये जो है वो पूरा बता रही हूँ। तो एक्चुअली cylinder क्या किस शेप में होता है, पहले शेप को हम ड्रॉ करें। अब जैसे यहाँ पे हमने cylinder का शेप ड्रॉ कर लिया। अब cylinder के कुछ पॉइंट्स होते हैं, बेसिक पॉइंट्स, वो हमें जानना है। सबसे पहला चीज बेस। आप देखो यहाँ पे ये बेस हुआ, ये cylinder का बेस हुआ और ये भी cylinder का बेस ही होगा। इसका मतलब कि दो बेस होते हैं cylinder के, ठीक है। उसके बाद हमारा हमें जानना होगा, एक पॉइंट होता है रेडियस, एक होता है हाइट। उसके बाद पॉइंट आता है एक्सिस। तो एक्सिस के लिए जैसे ये बेस हुआ तो बेस का ये सेंटर है, यहाँ पे भी बेस का ये सेंटर है, तो ये जो दोनों सेंटर को लाई कर रहा है, मिल रहा है जो लाइन सेगमेंट, इसी को हम कहते हैं एक्सिस, ठीक है। और बेस का जो ये रेडियस होता है ये कहलाएगा रेडियस। जैसे सर्कुलर का रेडियस आप समझते ही हो कि सेंटर से जो लाइन जाता है बेस तक वो होता है हमारा रेडियस, ठीक है। और हाइट अगर पूछा जाए तो ये जो एक्सिस हुआ, एक्सिस का लेंथ जो डिराइव करता है that is height, उसी को हम कहते हैं हाइट, ठीक है। तो यहाँ पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा कि रेडियस क्या हुआ, हाइट क्या हुआ, एक्सिस क्या हुआ। उसके अलावा एक और चीज होता है लैटरल सरफेस। बहुत जगह ये वर्ड यूज होगा लैटरल सरफेस, तो आप इसमें कंफ्यूज बिल्कुल मत करना। जो कर्व्ड होता है उसी का दूसरा नाम होता है लैटरल, ठीक है। तो कर्व्ड और लैटरल में कोई डिफरेंस नहीं होता है। आगे हम देखेंगे कि ये लैटरल Surface Area या कर्व्ड Surface Area कैसे फाइंड करते हैं। तो ध्यान से समझो, ये cylinder है, ये cylinder जो है ये सर्कुलर मतलब इसको सर्कल में कर दिया गया है। ये एक्चुअली है क्या, ये एक रेक्टेंगुलर सीट है और उसको ऐसे घुमा दिया गया है तो वो बन गया है सिलेंडर। तो जब हमसे लेटरल सरफेस या कर्व सरफेस पूछेगा तो उसमें ये दोनों जो बेस होंगे वो हमारे इंक्लूड नहीं होंगे। तो इसलिए हमारा ये कितना, इसको अगर हम सर्कुलर में घुमा देंगे तो सर्कल का सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर, ये होता है। तो यहाँ पे हमारा अगर पूछा जाए कि curved surface area of a cylinder, ध्यान से इसको समझना आप लोग, तो इसको हमने घुमा दिया तो कितना हो गया टू पाई आर, बट इसकी कुछ हाइट भी तो है, इसकी कुछ हाइट भी तो है, तो यहाँ पे इसलिए मल्टीप्लाई हो जाएगा हाइट से, तो इसलिए कर्व Surface Area कितना हो गया टू पाई आर एच। ये फॉर्मूला याद कर लेना है। अगेन हमसे एक और चीज पूछा जाता है कि total surface area of a cylinder, cylinder का टोटल Surface Area क्या होगा। तो सिलेंडर का टोटल Surface Area के लिए हमें क्या करना होगा, अब हमारा जो ये लेटरल सरफेस हुआ ये हुआ, और इसके अलावा ये दोनों बेस भी हमारे इसमें ऐड होंगे। तो, तो अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे लिखेंगे कि total surface area is equal to C S A, C S A मतलब curve surface area of a cylinder, of a cylinder plus area जो हो गया हमारा दोनों बेस का, उसको भी हम इंक्लूड करेंगे। तो हम लिख सकते हैं क्या, एक बेस का क्या होता है एरिया पाई आर स्क्वायर, लेकिन यहाँ दो बेस है इसलिए हम लिख सकते हैं टू पाई आर स्क्वायर. ये क्लियर हो रहा होगा कैसे लिखा मैंने। अभी हमने सी एस ए क्या फाइंड किया था, two pi r h plus two pi r square. अब हम इसमें आप देखो कि two pi r, two pi r दोनों में कॉमन है, टू पाई आर को कॉमन ले लेंगे, यहाँ क्या हो जाएगा एच प्लस आर. ये हो गया इक्वेशन टू, मतलब कि total surface area is equal to two pi r, r plus h या two pi r h plus r. ये हुआ हमारा कर्व और टोटल। इसके अलावा एक और क्वेश्चन आता है हॉलो सिलेंडर। तो हॉलो सिलेंडर जो ये क्वेश्चन आ रहा है, तो सबसे पहले आप हॉलो सिलेंडर समझो कि होता क्या है। जो आयरन पाइप होता है या फिर जो रबर ट्यूब होता है वो हॉलो सिलेंडर होते हैं। उसमें क्या होता है कि हमारा ये देखो आप बीच में जैसे कि, तो ये जो एक सॉलिड है ये बाउंडेड है कोएक्सियल सिलेंडर से, सेम हाइट का दिया हुआ है, मतलब इसमें दो रेडियस है, एक हो गया आपका ये बाहर जो है इसका रेडियस तो वो हो गया कैपिटल आर, और एक जो हो गया वो स्मॉल are इसका रेडियस। ये दो सर्कल आपको दिख रहा होगा। तो हॉलो सिलेंडर जो जैसे कि आयरन पाइप या रबर ट्यूब को आप देखो, देखोगे वो एकदम वैकेंट होता है, वो हॉलो सिलेंडर हुआ। तो हॉलो सिलेंडर के भी फॉर्मूला अलग अलग होते हैं, वो भी मैं आपको फॉर्मूला आपको बता देती हूँ क्योंकि उससे भी रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं और हम उसे सॉल्व भी करेंगे। तो सबसे पहले एक होता है हमारा कि base area, each base Base surface area. ये सॉल्व, ये हॉलो सिलेंडर की बात हो रही है, ये ऐसा क्वेश्चन आएगा तो ही हम सॉल्व करेंगे। उसमें ये जो हो गया ये क्या हो गया, ये पाई आर स्क्वायर बड़े वाले का और उसमें से हम छोटे वाले को माइनस कर देंगे तो क्या हो जाएगा pi r square minus pi r square. R square क्या है, जैसे कि हम सर्कल का एरिया निकालते हैं वही चीज, तो पाई कॉमन ले लिया हमने और r square minus r square, एक बात हो गई। अगेन हमारा इसमें दूसरा आता है कि curved surface area, curved surface area of किसका, हॉलो सिलेंडर का, curved surface area of hollow cylinder. तो हमने पढ़ा था कि टू पाई आर एच, तो टू पाई आर एच यहाँ पे capital, two pi r h small, देखो सेम चीज है, बस ये दो बेस पड़ जा रहे हैं इसलिए हमने एक कैपिटल आर और एक स्मॉल आर से डिनोट किया। अब हम टू पाई एच को कॉमन ले लेंगे तो क्या हो जाएगा आर प्लस आर, एक कैपिटल आर और एक ये कर्व Surface Area किसका हुआ, हॉलो सिलेंडर का। इसके अलावा एक और हमारा फॉर्मूला हो जाएगा टोटल Surface Area. तो टोटल Surface Area कैसे फाइंड करेंगे, तो टोटल Surface Area में दोनों कर्व्ड Surface Area को प्लस करेंगे और जो ये हमने बेस एरिया निकाला तो बेस एरिया तो एक का है, यहाँ पे दो का करेंगे तो यहाँ पे टू हो जाएगा, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं easily two pi r h plus two pi small r h plus two pi और capital R square minus small r square. अब हम इसको लिख सकते हैं और इसको और आगे भी सॉल्व कर सकते हैं क्या कि टू पाई इसमें एच कॉमन ले लिया तो क्या हो जाएगा आर प्लस स्मॉल आर और यहाँ पे हमारा two pi r square minus r square. अब हम इसको क्या लिख सकते हैं, टू पाई ये हो जाएगा एच आर प्लस आर और ये लिख सकते हैं two pi r plus r और आर माइनस आर। ये कैसे सॉल्व कर रहे हैं, ये a square minus b square के फॉर्मूला पे तोड़ रहे हैं, तो ऐसा भी लिख सकते हैं या इसके अलावा आप ये भी लिख सकते हो कि टू पाई, टू पाई कॉमन ले सकते हैं हम और हम लिखेंगे आर प्लस आर और फिर ब्रैकेट में लिखेंगे h plus r minus r. ये फॉर्मूला हो गया टोटल Surface Area का। ये हॉलो सिलेंडर का है तो ये तीनों चीज आपको याद करना होगा। और यहाँ ये राइट सर्कुलर, अ, सिलेंडर है तो हमारा ये कर्व Surface Area और टोटल Surface Area होता है। तो आई होप आपको यहाँ पे सिलेंडर के बेसिक जो है वो क्लियर हो गए होंगे। और नेक्स्ट वीडियो में हम 13.2 जो एक्सरसाइज है उसको कंटिन्यू करेंगे। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए science and maths academy को, और वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you, thanks for watching.